Good morning students, this is your Hindi class and today we will continue chapter 11 काल। हमने हमने कल वर्तमान काल तक पढ़ा था ना, अब हम आज भविष्य काल पढ़ेंगे मतलब फ्यूचर टेंस। भविष्य काल में क्या होता है? क्रिया के जिस रूप से ये ज्ञात हो कि कार्य आने वाले समय में होगा, उसे भविष्य काल कहते हैं। जैसे हमें मालूम है कि कल जो होगा काम, जो कोई काम कल होना है तो वो भविष्य काल होता है। उपरोक्त उदाहरण में जब ये पक जाएँगे, लिखा है ना, जब ये पक जाएँगे तब हम तोड़कर खाएँगे, आम के लिए लिखा है ना, तो ये जब पक जाएँगे, पक जाएँगे मतलब आगे भविष्य का, भविष्य में जब पक जाएँगे आम तब हम इसे तोड़कर खाएँगे। खाएँगे तो भविष्य में खाएँगे ना, इसे पता चलता है कि फल अभी पके नहीं है, बल्कि आने वाले समय में पकेंगे तभी खाए जाएँगे। कार्य आने वाले समय में होगा ना, अतः यहाँ भविष्यत काल है। ठीक है, कोई भी काम जैसे जब हमें मालूम है कल होगा तो वो भविष्यत काल में हो, होता है। जैसे भविष्य काल के अनुदाहरण भी जैसे होते हैं, आने वाले समय को भविष्य काल कहते हैं ना। जया कल स्कूल जाएगी, कल स्कूल जाएगी ना, तो ये भविष्य काल हो गया। मैं तुम्हारे घर आऊँगा, भविष्य में आऊँगा ना, मतलब कल आऊँगा, तो भविष्यत काल। वह शाम को पढ़ेगा, शाम को पढ़ेगा ना, आने वाले समय में पढ़ेगा तो भविष्यत काल। रेलगाड़ी पाँच बजे आएगी, आने वाले समय में आएगी ना पाँच बजे, तो ये भविष्यत काल। तुम किस समय पहुंचोगे, तुम घर किस समय पहुंचोगे, तो ये क्या हुआ, भविष्य में पूछा कि किस समय पहुंचेगा वो घर। ओके, इसलिए आने वाले समय को भविष्यत काल कहते हैं। जैसे वाक्यों में के अंत में गा, गी, गे आदि हो तो वाक्य क्रिया भविष्यत काल में होती है। जैसे है देखो गी, गा, गा, गी, गे, तो ये सब क्या है, ये भविष्यत काल है। ठीक है, अभी आप अच्छे से पढ़ेंगे लेसन और समझेंगे, जो ना समझे आप मुझसे पूछना आप। अब हम इसकी एक्सरसाइज करते हैं। प्रश्न पहल, सही कथन के सामने सही तथा गलत के सामने क्रॉस लगाइए। तो नंबर वन क्या देखिए, वर्तमान काल के वाक्य क्रिया में था शब्द पाया जाता है। वर्तमान काल में क्रिया में था शब्द पाया जाता है? नहीं, उसमें तो है हूं पाया जाता है ना सब। तो था शब्द किसमें पाया जाता है? भूतकाल में पाया जाता है, तो ये गलत है, हम इसमें क्रॉस कर देंगे। खेल रहा हूं, अभी खेल रहा हूं ना, तो क्रिया वर्तमान काल में है, हाँ है, तो हम यहाँ सही का निशान लगा देंगे। आऊंगा, क्रिया भूतकाल में है, आऊँगा मतलब आने वाले समय में आएगा ना? तो ये भूतकाल में लिखा है, ये ये गलत है। आऊँगा तो भविष्य का, भविष्य काल में होता है ना? ये क्रॉस लगा दिया हमने, गलत है ये। आई है, क्रिया भविष्य काल में है तो ये गलत है। आई है है हूँ, है तो वर्तमान काल में होता है तो ये भविष्य काल में गलत है। चिड़िया उड़ गई में क्रिया भूतकाल में है। चिड़िया उड़ गई, ये भूतकाल में है, ये सही है। ख, सही विकल्प के सामने सही लगाइए। क्रिया के होने के समय को कहते हैं। जिस समय क्रिया हो रही है उस समय को क्या कहते हैं? कर्ता, कर्म या काल? क्या कहते हैं? काल। काल के भेद होते हैं। कितने भेद होते हैं? तीन, चार या पाँच? तीन भेद होते हैं ना काल के? तीन। ठीक है। दादाजी गाँव में रहते थे, इस वाक्य क्रिया का काल बताइए। गाँव में रहते थे ना, पहले रहते थे, तो क्या हो गया? भूतकाल। वर्तमान काल थोड़ी होगा, वर्तमान काल तो रहते हैं होता तो वर्तमान काल होता। हम मेला देखने जाएँगे, इस वाक्य क्रिया का काल बताइए। मेला देखने जाएँगे ना, बाद में जाएँगे तो क्या होगा? भूत, भविष्य काल हो जाएगा। भूतकाल, वर्तमान काल, भविष्य काल, इसमें हम भविष्य काल में लगा देंगे। चिड़िया उड़ रही है, इस वाक्य क्रिया का काल बताइए। चिड़िया उड़ रही है, अभी उड़ रही है ना, तो अभी क्या हुआ? वर्तमान काल। यहाँ वर्तमान काल में लगा देंगे निशान। ओके। ग, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। काल किसे कहते हैं? काल किसे कहते हैं? मैंने ये पढ़ाया था ना, क्रिया के होने के समय को काल कहते हैं। ओके, ये लर्न करना सब। भूतकाल किसे कहते हैं? उदाहरण भी दीजिए। तो क्रिया के भूतकाल किसे कहते हैं? क्रिया के जिस रूप से हमें पता लगे कि कार्य बीते हुए समय में हुआ था, भूतकाल कहलाता है। जैसे सौरभ मेला देखने गया था, तो ये क्या हुआ? कार्य हो चुका है ना, तो ये भूतकाल में है। मेला देखने गया था, पहले गया था ना। हम वर्तमान काल किसे कहते हैं? उदाहरण भी दीजिए। वर्तमान काल किसे कहते हैं? क्रिया के जिस रूप से हमें पता लगे कि कार्य अभी हो रहा है, वर्तमान काल कहलाता है। जैसे मीता गीत गा रही है, अभी गीत गा रही है ना तो ये क्या है? वर्तमान काल है। भविष्यत काल किसे कहते हैं? उदाहरण देकर बताइए। क्रिया के जिस रूप से ज्ञात हो कि कार्य आने वाले समय में होगा। जिस रूप से ज्ञात हो मतलब कि कार्य आने वाले समय में होगा तो वो क्या होता है? भविष्यत काल कहलाता है। जैसे जया कल स्कूल जाएगी तो क्या हुआ? कल जाएगी ना स्कूल तो ये क्या हो गया? भविष्यत काल हो गया। ओके? ये सारे क्वेश्चन आंसर आप लर्न करेंगे और अपनी बुक में लिखेंगे। ओके? और अब ये जो एक्सरसाइज देखें, ये दिख रही है ना आपको? इन चित्रों को देखकर निर्देशित काल के अनुसार वाक्य रचना कीजिए। तो ये वाली, ये आप अपने आप बनाएँगे वाक्य रचना, ठीक है? भविष्य काल में जैसे जैसे हम क्या लिख सकते हैं? लड़का पतंग उड़ा रहा है, उड़ा रहा, उड़ाएगा। भविष्य काल में लिखना है ना ये? तो लड़का पतंग, लड़का कल पतंग उड़ाएगा, ऐसे लिख सकते हैं आप। ओके? इन सब का आप अपने आप बनाएँगे। और जो ना समझ में आए वो मुझसे पूछेंगे। Okay thank you have a nice day.